Hello friends, welcome back to my YouTube channel MALI SIR. Guys, इस वीडियो में हम पढ़ेंगे भारत में जो ईस्ट इंडिया कंपनी का शासन रहा है वो कब से कब तक रहा है, यानी कि ईस्ट इंडिया कंपनी का जो शासन रहा है वो सत्रह सौ तिहत्तर से लगाकर अठारह सौ अट्ठावन तक रहा है। इस दौरान उन्होंने कई नियम, कोई अधिनियम, कोई आदेश जारी किए जिनका कि भारत के संवैधानिक विकास में भी महत्वपूर्ण स्थान है। और सबसे पहला जो अधिनियम उन्होंने पारित किया सत्रह सौ तिहत्तर का रेगुलेटिंग एक्ट, जिसका कि भारत के संवैधानिक विकास में महत्वपूर्ण स्थान है। और इसका जो मुख्य उद्देश्य था, सबसे पहले कंपनी के कार्यों को नियमित और नियंत्रित रखना, और उनके जो प्रशासनिक और राजनीतिक कार्य थे उनको भी मान्यता मिल चुकी थी। इसके बाद भारत में केंद्रीय प्रशासन की नींव, केंद्रीय प्रशासन की नींव का मतलब होता है एक ही केंद्र से पूरे देश का प्रशासन, यानी कि जो भी ये नियम पारित करेंगे वो पूरे देश में लागू होंगे। उसके बाद इसकी जो मुख्य विशेषताएं थी, सबसे पहले बंगाल का गवर्नर जनरल, गवर्नर जनरल मतलब कि जो बंगाल का जनरल था उसे गवर्नर जनरल नाम से जाना जाने लगा, और उसकी सहायता के लिए चार सदस्यीय कार्यकारी परिषद का गठन किया गया। और वो जो पहले गवर्नर जनरल थे लॉर्ड वारेन हेस्टिंग। उसके बाद मद्रास व बम्बई के गवर्नर गवर्नर जनरल के अधीन हो गए, यानी कि जबकि इससे पहले सभी प्रेसिडेंसियों के गवर्नर एक दूसरे से स्वतंत्र थे, कोई किसी के अधीन नहीं था। इसके बाद नेक्स्ट उच्चतम न्यायालय की स्थापना, यानी कि भारत का जो सबसे पहला न्यायालय था उसकी स्थापना कलकत्ता में की गई थी सत्रह सौ चौहत्तर में, सत्रह सौ चौहत्तर में, जिसमें कि एक मुख्य न्यायाधीश और तीन अन्य न्यायाधीश होते थे। और वो जो पहले मुख्य न्यायाधीश थे वो थे sir Elijah Impey, sir Elijah Impey. ये यहाँ पर, अ, इम्पोर्टेंट पॉइंट है गाइस। और इसके बाद निजी व्यापार, उपहार और रिश्वत लेना प्रतिबंधित कर दिया गया, यानी कि कंपनी के जो कर्मचारी वो निजी व्यापार नहीं कर सकते थे और भारतीय लोगों से उपहार व रिश्वत लेना भी प्रतिबंधित कर दिया गया था। इसके बाद कोर्ट ऑफ डायरेक्टर्स, ये एक संस्था थी जो कि कंपनी के प्रशासन की देखरेख के लिए स्थापित की गई थी। कंपनी का कोर्ट ऑफ डायरेक्टर्स के माध्यम से कंपनी पर नियंत्रण सशक्त हो गया। और इसके बाद कंपनी के लिए भारत में उन अपने राजस्व, नागरिक और सैन्य मामलों की जानकारी ब्रिटिश सरकार को देना आवश्यक कर दिया, यानी कि राजस्व यानी कि कर वसूली जैसे कार्य थे और नागरिकों और सैन्य मामलों की जानकारी ब्रिटिश सरकार को देना आवश्यक कर दिया गया। तो गाइस, अगर आपको कुछ समझ में नहीं आता है तो कमेंट करके बताइए, हम आपके लिए जल्द ही वो वीडियो लेकर आएंगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, धन्यवाद।